DICTATION स्टार्ट होगा पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। कोरोना और भविष्य की महामारियों के खिलाफ साझा कार्य योजना की पहल जी सेवन देशों की शिखर बैठक की सबसे बड़ी उपलब्धि है। विराम। ब्रिटेन के कॉर्नवॉल में तीन दिन की बैठक के आखिरी दिन रविवार को इस कार्य योजना पर जल्द से जल्द अमल का संकल्प लिया गया। विराम। संगठन के सातों बड़े देशों America, Britain, France, Germany, Italy, Japan और कनाडा ने कहा कि वे अपने सभी संसाधनों का इस्तेमाल कर यह सुनिश्चित करेंगे कि भविष्य में कोई महामारी दुनिया में कोरोना जैसी तबाही न फैला सके। विराम। कार्य योजना का एक मकसद भविष्य में किसी भी महामारी के टीकों को सौ दिन के अंदर विकसित करना भी है। विराम। कोरोना महामारी के दौरान दुनिया को पहली वैक्सीन के लिए करीब दस महीने इंतजार करना पड़ा था। विराम। शिखर बैठक में भारत, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण अफ्रीका और दक्षिण कोरिया को बतौर मेहमान आमंत्रित किया गया। विराम। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोरोना से प्रभावी तौर पर निपटने के लिए एक धरती एक स्वास्थ्य का मंत्र दिया। विराम। उन्होंने भविष्य में महामारियों की रोकथाम के लिए अंतर्राष्ट्रीय एकजुटता, नेतृत्व और तालमेल का आह्वान करते हुए लोकतांत्रिक तथा पारदर्शी समाजों की विशेष ज़िम्मेदारी पर ज़ोर दिया। डेढ़ साल से कोरोना ने दुनिया का जो हाल कर रखा है, उसे देखते हुए स्वाभाविक है कि अंतरराष्ट्रीय अर्थव्यवस्था, जलवायु परिवर्तन, क्षेत्रीय समस्याओं आदि के बदले महामारी का मुद्दा इस शिखर बैठक के एजेंडे में सबसे ऊपर रहा। विराम। विभिन्न देशों को अमेरिका ने कोरोना वैक्सीन की 50 करोड़, जबकि ब्रिटेन ने 10 करोड़ डोज देने की घोषणा की है। जी सेवन के बाकी देश भी इसी तरह की उदारता दिखाएँ तो दुनिया में टीकाकरण और तेज होने का रास्ता खुल सकता है। विराम। फिलहाल कोरोना को कुचलने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा आबादी को टीकाकरण के दायरे में लाना ज़रूरी है। विराम। अफसोस की बात है कि अब तक दुनिया में सिर्फ़ छह फ़ीसदी आबादी को दोनों डोज दी जा सकी हैं। भारत में यह आंकड़ा साढ़े तीन फ़ीसदी से भी कम है। विराम। इस बार जी सेवन शिखर बैठक में एक और महत्वपूर्ण पहल चीन के खिलाफ मज़बूत मोर्चाबंदी के रूप में सामने आई। चीन को इस बैठक से दूर रखा गया। उसकी विस्तारवादी नीतियों पर अंकुश लगाने के लिए जी सेवन के नेताओं ने बिगुल बजा दिया है। विराम। वे build back better world B U W नाम की ऐसी प्रणाली विकसित करने की तैयारी में है, जिसके तहत मध्यम आय वाले देशों को बुनियादी ढांचा खड़ा करने में मदद दी जाएगी। विराम। जाहिर है यह प्रणाली सीधे तौर पर चीन की बेल्ट एंड रोड परियोजना पर निशाना है, जिसके तहत चीन कई देशों को रेल सेवाओं, सड़कों और बंदरगाहों के लिए कर्ज दे चुका है। विराम। आरोप है कि इसके जरिए चीन गरीब और छोटे देशों को विकास के सपने दिखाकर कर्ज के जाल में फंसा रहा है। विराम। चीन की तरह रूस को भी शिखर बैठक से दूर रखा गया। विराम। इस उपेक्षा से अगर इन दोनों के बीच नए समीकरण बनते हैं तो दुनिया में नई चिंता पैदा हो सकती है। समाप्त।